जी नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आसीस धनगर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल दा अहिल्या दस्तक इन दिरों सोसल मीडिया पर एक खबर बहुत तेजी से बाइरल हो रही है दरसल वो कबर ये है कि उत्तर प्रदेश की हात्रस लोक सपा सीट से बहुजन समाज पार्टी ने एक ऐसा प्रित्यासी उतार दिया है कि जिसके समाज से हमेशा से ही बहुजन समाज पार्टी का 36 का आखडा रहा है जी हाँ दोस्तो मैं बात कर रहा हूँ धन्गर समाज के प्रित्यासी हेम बाबु धन्गर की दरसल दोस्तो हेम बाबु धन्गर जेपी धन्गर जी के बेटे हैं और जेपी धंगर जी लगतार एक लंबे समय से धंगर समाज के हकतकारों के लड़ाई के लिए संगर्स रत रहे हैं और जेपी धंगर जी ने कहीना कहीं अपनी सरकारी नोकरी में भी लात मार दी थी क्योंकि वो कहीना कहीं एक बहुत दूर कामी सूच की बेखती रहे उन्होंने धंगर समाज के हकतकारों के लड़ाई के लिए जो संगर्स किया है वो कही न कहीं काबिल तारीफ है और कहीं न कहीं धंगर समाज के पिरचार में उनकी एहम भूंका रही और इसके पीछे का कारण कहीं न कहीं यही माना जाता रहा है कि धंगर समाज से कहीं न कहीं जेपी धनगर जी ने किया वो साइधी कोई करपाई क्योंकि धनगर समाज के अलख जगाने का काम जो है कहीने कहीं जेपी धनगर जी ने ही किया और उन्होंने पूरे कहीने कहीं देश में प्रदेश ही नहीं बलकि जहां जहां उनसे संभव हो सका बहां तक उन्होंने अपना प्रियास किया है और इस बार जो है बहुजन समाजपाटी ने कहीं न कहीं ये दिखा दिया कि जो अब तक 36 का आकड़ा बहुजन समाजपाटी का धंगर समाज से चलता चला जा रहा था उस आकड़े को कम करने का प्रियास कहीं न कहीं बहुजन समाजपाटी ने किया है हमेशा से ही बहुजन समाज पार्टी की जाती बिसेस की लॉबी तयार रहे लेकिन कभी ऐसा ना हो सका कि जो वाकी दबे कुछले पिछले सोसित और बंचित समाज हैं जिनकी कही न कहीं जितने प्रतिसत हिस्सेदारी बननी चाहिए थी वो कहीं न कहीं नहीं बन पाई और यह साथियों जो अक्सर दलित नाम लिया जाता उस दलित की परिभासा हमने हमेशा यही पढ़िये कि जो समाज आर्थिक रूप से समाजिक रूप से और सैच्छिक रूप से असक्षम होता है उसी समाज को दलित कहा जाता है ऐसी परिभासा तमाम इतिहास की समाजिक किताबों में दी है लेकिन साथियों बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमों माया बती हमेशा से यही दाबा करती चली आई है कि उन्होंने दलितों के भले के लिए हर एक काम लेकिन इसी के बीच में जो बहुजन समाज का तबका है जिसमें से ऐसी समाज का तबका है धनगर समाज जो कि ऐसी की सूची में उत्तर प्रदेश के अंदर 27 नंबर पर अधिसूचित है उसको कही ना कही हकतकार दिलाने में कही ना कही जो हेरा फेरी की गई भहुजन समाज पार्टी की द्वारा वो कभी बहलाई नहीं जा सकते इस मामले को लेकर कि मैं आगे वीडियो लाओंगा कि किस तरह से भहुजन समाज पार्टी ने धनगर समाज के साथ अन्याय किया और उस अन्याय को आज तक धंगर समाज भुगत रहा है आज ये आर्थिक रूप से सक्षम नहीं हो पाया आज ये समाजिक रूप से सक्षम नहीं हो पाया आज ये राजनेतिक रूप से सक्षम नहीं हो पाया तो इसके पीछे का बड़ा कारण कहीं न कहीं बहुजन समंच पांटी रही। लेकिन तमाम संगरसों के बाद में वो कहते हैं कि देर आए लेकन दुरस्त आए। बहुजन समंच पांटी ने पहली बार आजा दी कि 76 सालों बाद, पहली बार ऐसा हुआ है कि नाम के आगे धंगर लगाने वाले प्रित्यासी को लोक सभा में टिकेट दे दिया गया हो। आज तक किसी भी पार्टी ने विधान सभा तक का ऐसा कुछ टिकेट नहीं दिया। जल्दी कि केवल और केवल एक भारती जनता पार्टी को चोड़ करके जिनुनें फिंडला से कही न कहीं बिधान सभा के अंदर के निपाल धंगर को प्रित्यासी बनाया। पहला प्रत्यासी धंगर के बाद में बहुजन समाज पार्टी ने आज तक कभी धंगर समाज धंगर लगाने बाला प्रत्यासी लोक सबा में, बिधान सबा में या किसी भी सदन में उतारा ही ने क्योंकि बहुजन समाज पार्टी को हमेशा से एक ही बात खलती चली आई कि यदि ये धंगर का मुद्दा हल हो जाएगा तो उसके अपने निजी कोटे में से कही न कहीं जिस समाज की राजनीती बहुजन समाज पार्टी करती है उस समाज के कोटे में से कड़ जाएगा ऐसा डर हमेशा सताता रहा लेकिन भायती जंता पार्टी ने कहीना कहीं विधान सबा के अंदर प्रिम्पाल धंगर की रूपमे और लोक सबा के अंदर S.V. सिंग बगहल के रूपमे जो धंगर समाज के दो प्रित्यासी देदी उसके बाद से कहिना के एक खलबली सुरू हो गई थी क्योंकि धंगर समाज आज की डेट में जागरुक समाज बनकर के उभर चुका है और कहीना कहीं ऐसा देखा जा रहा है कि सिख्छा के इस तर पे हो चाहें वो राजनेते के इस तर पे हो एक बहुत तेजी से बढ़ता वो समाज यदि कोई समाज अब प्रिगती कर रहा है तो कहीना कहीं धंगर समाज भी उसमें नॉमिनेटिड है हर जगा कहीना कहीं किसी न किसी चीज को लेकर कि आंदोलन लगाता रतेजी से बढ़ रहे हैं और कहीना कहीं हमेशा से अभी मैंने देखा था फिरोजाबाद के अंदर महाराज सिंग धन्गर के नेतरत में समाजबादी पार्टी के रूप में कही न कहीं समाजबादी पार्टी के नेतरत में जो धन्गर समाज की बिशाल जंसबा हुई उससे भी पूरे फिरोजाबाद पे बहुत बड़ा असर पर लिया तो कि हज्जारू की संख्या में लोग टोपी लगाए थे और टोपी पी लिखाता मैं हूँ धंगर या फिर महराज सिंग धंगर इस तरह से टोपी लगाए हुए थे कही न कही एक चीज तो साफ तोर पर नजर आ गई है कि धंगर समाच अब कही न कहीं पहले से बहुत बड़ी रोटेशन ले रहा है और बहुत बड़े रूप में जाकरित हो चुका है प्रदेश के तमाम ऐसे जनपत रहे जिनमें धंगर समाच के लोगों ने जबर्जस्त तरीके से हलचल पैदा कर दी जगह तो ऐसा भी देखा गया कि धंगर समाच के लोगों ने भेड़े HDM कारियाल हमें वसा दिए यहां तक आप्रोश से तुग अपने हगतकारों को लेकि क्योंकि संबिधान हमें यह इजाज़त देता है कि यह भी हमारे साथ में अन्यायत के चार हो रहा है तो हम उसका खुल करके ब्रोट कर सेके साथियों बहुजन समाच पार्टी ने जो इस 36 के आंकड़े को दूर करने का काम किया है कहीना कहीं धंगर समाच इस चीज को अब बहुत बारिकी से देखेगा धन्गर समाज का जो नेतरत है वो कही नहीं इस चीज को बड़ा बारीकी से देखेगा कि कहीं ऐसा ना हो कि धन्गर समाज बहुजन समाज पार्टी को फिर से कीज़तान से सत्ता में ले आए और उसके बाद में फिर से इसको मुँगी खानी पड़े मुगी खानी मैं इसली कह रहा हूँ कि बहुजन समाज पाटी ने पहले पी एक बार कुछ ऐसा कर दिया था कि जिसका खामियाजा आज तक धंगर समाज भोत रहा है सातियों मैं चाहता हूँ कि इस तूरे विसा पर अगली वीडियो लेकर क्या हूँ लेकि मैं आपसे केबल इतना जानना चाहता हूँ कि बहुजन समाज पाटी ने जो हाथ रस्ते किकिट दी है हिम बाबु भनगर जी को उनके बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्षन में अपनी राय जरूर दीजेगा और बहुजन समाज के राजनितिक दुरुभी करनर जो इस बार करने का प्रियास कर रही है बहुजन समाज पाटी उसके बारे में आप क्या सोचते हैं हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो एक नए टॉपिक के साथ में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत